नमस्कार, मैं हूं doctor S S Khatri, robotic orthopaedic clinic Jaipur से। आज मैं बात करूंगा हमें ठंडे पानी की सिकाई कब करनी चाहिए और गर्म पानी की सिकाई कब करनी चाहिए। और उसके अलावा एक और चीज़ होती है ContrastBath, अल्टरनेटिव गर्म और ठंडे की सिकाई कब करनी चाहिए। अगर मैं बात करूं गर्म पानी की सिकाई कब करनी चाहिए, तो सबसे पहले गर्म पानी की सिकाई उस वक्त करनी चाहिए जब भी आपको कोई पुराना क्रॉनिक पेन हो या कोई पेन है जो लंबे टाइम से चल रहा है आपको, उस वक्त आपको हमेशा गर्म पानी की सिकाई करनी चाहिए। जैसे लोअर बैक एक हो गया आपका, या आपके हाथ के अंदर टेनिस एल्बो हो गया, या आपका तो गर्दन का पेन हो गया, कोई भी दर्द जो लंबे टाइम से आपको ऑन एंड ऑफ रहता है, वहाँ पे हमेशा आपको गर्म पानी की सिकाई करनी चाहिए। गर्म पानी की सिकाई से वहाँ पे जो ब्लड वेसल्स है वो डायलेट हो जाती है और वहाँ पे जो भी इन्फ्लामेटरी मार्कर्स या टॉक्सिक टॉक्सिन जो इकट्ठे होते हैं वो वहाँ से वॉश आउट हो जाते हैं और आपको पेन में रिलीफ मिल जाता है। तो हमें गर्म पानी की सिकाई कब करनी चाहिए? गर्म पानी की सिकाई हमेशा आपको ताज़ी चोट लगी हुई हो, अभी की चोट लगी हुई हो, उस वक्त करनी चाहिए, क्योंकि जब भी आपकी चोट लगती है तो इन्फ्लामेटरी मार्कर्स होते हैं, इन्फ्लामेटरी रिएक्शन होती है, जिसकी वजह से वहाँ पे वेसल्स का ब्लड सप्लाई बढ़ जाती है और आपके साइटोकाइंस और इन्फ्लामेटरी मार्कर वहाँ इकट्ठे होते हैं, उसकी वजह से आपको स्वेलिंग होती है उस जगह पे, दर्द का महसूस होता है और रेडनेस होती है। जब भी आप ठंडे पानी की सिकाई या बर्फ़ की सिकाई वहाँ पे करते हैं तो आपकी जो ब्लड वेसल्स है वो पतली हो जाती है या कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, इसकी वजह से वहाँ पे साइटोकाइंस या इन्फ्लामेटरी मार्कर्स, इंटरलुकिन्स वगैरह नहीं पहुँच पाते हैं और उसकी वजह से जो Inflammation होती है वो इतनी डेवलप नहीं हो पाती है। दूसरा, हमें ठंडे पानी की सिकाई तब भी करनी चाहिए जब कोई तुरंत बड़ी सर्जरी अभी आपने करवा के आए हो, जैसे आपका नी रिप्लेसमेंट करवा के आए हो, आप हिप रिप्लेसमेंट करवा के आए हो, या आपकी कोई हाथ में प्लेट लगी है और आपको लगता है स्वेलिंग हो रखी है, तो उस वक्त भी आपको ठंडे पानी की सिकाई करनी चाहिए, नी रिप्लेसमेंट में स्पेशली, क्योंकि वहाँ पे गर्म पानी की सिकाई मना की जाती है। एक तो कारण ये है कि आपकी जो ब्लड वेसल्स है वो कॉन्टैक्ट हो जाएगी, उसकी वजह से आपका स्वेलिंग कम हो जाएगी और उस स्वेलिंग कम होने का एक रीज़न ये भी होता है। दूसरा, जो नी रिप्लेसमेंट का जो इम्प्लांट होता है उसको फिक्स करने के लिए एक स्पेशल बोन सीमेंट होती है, उसको यूज़ किया जाता है। तो गर्म पानी की सिकाई से कई बार वो लूज़ होने के चांसेस होते हैं, इसलिए आप जब भी सर्जरी करा के आते हैं या आपको अभी चोट लगी है तो उसमें हमेशा आप ठंडे पानी की या बर्फ़ की सिकाई कीजिए। एक और सिकाई होती है जिसे बोला जाता है ContrastBath, जो मैं काफ़ी प्रिस्क्राइब करता हूँ अपने मरीज़ को। ContrastBath ये होता है कि आप अल्टरनेटिव गर्म और ठंडे पानी की सिकाई करें। जैसे आपके एडी का पेन हुआ या प्लांटर फैसाइटिस हुआ, उसके अंदर मैं अधिकतर मरीजों को बोलता हूँ कि आप अल्टरनेटिव गर्म और ठंडे पानी की सिकाई करिए। तीन मिनट गर्म, एक मिनट ठंडा, तीन मिनट वापस गर्म, एक मिनट ठंडा, तीन मिनट वापस गर्म।
वहाँ पे पैथोलॉजी कुछ और होती है। वहाँ पे पैथोलॉजी होती है कि वहाँ पे न्यू वेस्कुलराइजेशन, छोटी छोटी नई वेसल्स बनने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है क्रॉनिक Inflammation की वजह से। तो उस न्यू वेस्कुलराइजेशन को रोकने के लिए ContrastBath का यूज़ किया जाता है। तो जब भी आपको एडी का पेन हो तो उसमें आप ContrastBath लीजिए, जब भी आपकी कोई पुरानी चोट हो उसमें गर्म पानी की सिकाई करिए, और जब भी आपकी कोई ताज़ा चोट हो या कोई सर्जरी हुई हो तो वहाँ पे हमेशा ठंडे पानी की सिकाई करिए। मैं आशा करता हूँ आपको इस वीडियो में काफ़ी हद तक इस चीज़ की क्लैरिटी मिल गई होगी। Thank you.